नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Sameer Singh garden में। और आज हम बात करेंगे Areca Palm. Areca Palm क्या है? बहुत ही खूबसूरत पौधा है, हरा भरा घर को रखता है, साथ ही साथ ऑक्सीजन भी देता है। तो अक्सर हम क्या करते हैं कि Areca Palm लगाते हैं और Areca Palm हमारा मर जाता है, सूख जाता है, पीला पड़ जाता है। तो मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो बना के आपको दी थी, आप लोगों ने बहुत Like किया है उसको, बहुत पसंद आया और बड़े अच्छे कमेंट्स आपके लोगों के आए हैं। तो उसी सीरीज़ का मैं दूसरा जो वीडियो देने जा रहा हूँ वो वीडियो क्या है कि आखिर एक Areca Palm से आप जो है सैकड़ों पौधे कैसे बना सकते हैं और फ्री में बना सकते हैं। कि जो ये 500, 700, हज़ार रुपये का जो पौधा आप लेते हैं वो आप घर में ही एक पौधे से कई पौधे तैयार कर सकते हैं। उसकी पूरी टेक्निक मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करना है कि वो नया पौधा आपका सर्वाइव हो जाए और एक पौधे से ही आप घर में जो है सैकड़ों पौधे बना सकें और अपने घर में रखें या किसी को गिफ्ट के तौर पे दें, जैसे कि बर्थडे गिफ्ट है, किसी फेस्टिवल पे गिफ्ट है, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि कैसे हम पौधा तैयार करें और कैसे उसको सर्वाइव कर सकते हैं, क्योंकि मोस्टली लोग ये कहते हैं कि सर्वाइव नहीं होता, कोशिश करते हैं लेकिन मर जाता है। तो हम क्या सावधानी बरतने वाले हैं, ये सब चीज़ें मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा। देखिए पौधे को हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, मतलब नए पौधे में। ये देखिए सबसे पहले तो हम इसको देखते हैं कि ये पुराना पौधा है और इस तरह से जो है ना इसके पत्ते सूखे हुए हैं, कुछ दिक्कतें इसमें हैं, कुछ ब्रांचेज सूखी हुई हैं। सबसे पहले हम इसकी क्लीनिंग कर लेंगे और आप बने रहिए हमारे साथ और अपने घर में लगे हुए एक दो पौधे से सैकड़ों पौधे आप तैयार करिए। तो इस तरह का क्लीनिंग का प्रोसेस हो गया। अब हमें क्या करना है, इसको उखाड़ना है। इसको उखाड़ेंगे कैसे, मतलब बड़े तरीके से उखाड़ना है। पहले इसको मिट्टी को धीरे धीरे लूज़ करेंगे ऐसे, ताकि इसकी जो जड़ें हैं वो ना टूटे। अब जो दोस्तों ये देख रहे हैं, ये इसमें लगा हुआ पौधा जो है ये क्या है, इसको बोलते हैं मदर ऑफ मिलियंस, मतलब कि एक ही पौधा जो है वो हज़ारों लाखों पौधे आपके बन सकते हैं। ये कहीं से गिर गया होगा और ये देखिए एक आध पौधा हमारे पास था, अब ये हमने निकाल दिया। मिट्टी को लूज़ करते हैं, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे लूज़ करना पड़ेगा क्योंकि इसकी जड़ें जो हैं वो काफ़ी हार्ड होती हैं, जल्दी से निकलती नहीं हैं। आमतौर पे यही गलती हम लोग करते हैं कि ज़बरदस्ती इसको करते हैं और उसका रीज़न ये होता है पौधा हमारा बनने की बजाय मर जाता है। तो इसको लूज़ किया, हम अब कोशिश करेंगे इसको निकालने की। मेहनत का काम है, थोड़ा सा हो सकता है कि थोड़ा, ये देखिए ये हमने अब इसको निकाल लिया। अब इसकी जड़ को धीरे धीरे हमें, ये देखिए जड़ जो है इतनी ज़्यादा है इसकी, इसीलिए निकल नहीं रहा था और यहीं हम गलती करते हैं। तो इसको जो है बड़े प्यार से इस मिट्टी को हमें निकालना है, चाहे ऐसे थोड़ा थोड़ा इसको हिलाएं। ये देखिए किस तरह का जड़ है इसका।
इसीलिए आमतौर पे क्या है, पौधे बनाते हैं आप लोगों का सर्वाइव नहीं करता है, क्योंकि ये इतनी मेहनत नहीं करके और सीधा काट देते हैं या खींच लेते हैं, तो उससे क्या होता है, पौधा हमारा डैमेज हो जाता है। अब देखिए आपके सामने कितनी जड़ें हैं। अगर ये जड़ें नहीं इसके साथ रहेंगी तो पौधा कैसे सर्वाइव करेगा, इसीलिए सर्वाइव नहीं करता। अब अगला प्रोसेस हमारा आता है कि इसको अलग कैसे करना है। तो दोस्तों देखिए, ये जो है जड़ समेत है और इसको हमें इतने प्यार से निकालना है कि हमारी जो रूट है वो डैमेज ना हो। तो हम इसको बड़े प्यार से हिला हिला के हिला हिला के हम इसको निकालेंगे और इसकी रूट को हम डैमेज होने से बचा लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, एक पौधा हमारा ये निकल आया और अगले साल ये दो में कन्वर्ट हो जाएगा, तीन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए ये सेफ निकल आया, सेफर साइड। अब हम इसमें से और देखते हैं कि कितने अलग कर सकते हैं और कितने तरीके से अलग करना होगा हमें। अब यहाँ पे देखिए कि फिर ये सख्त हो गया है, मिट्टी है थोड़ी सी, तो इसको हम बड़े प्यार से इसको बहुत ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो ये रूट डैमेज हो जाएंगी। रूट डैमेज का मतलब सीधा जो है पौधा आपका मरने पे चला जाता है। तो इसको बड़े प्यार से मिट्टी को हल्का करना है और फिर कोशिश करनी है कि रूट ना टूटे हमारी। ये देखिए, ये दूसरा पौधा हमारा निकल आया है, बहुत ही बढ़िया। और बताइए, जब इतने रूट के साथ होगा तो क्या पौधा आपका मरेगा? कभी नहीं मरेगा। तो ये सावधानियां जो हैं छोटी-छोटी बरतते नहीं हैं, ज़बरदस्ती करते हैं, सीधा हंगा हंगी करते हैं इसके साथ, इसलिए हमारा पौधा तैयार नहीं होता, मर जाता है। तो इस तरह ना करें, बड़े डेलिकेटली काम करें। अब हम तीसरा पौधा इसके अंदर से निकालने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, ये तीसरा पौधा हमारा निकल गया। अब ये देखिए, ये हमारा चौथा पौधा निकल गया। कितना बेनिफिट होने वाला है आपको इस वीडियो से, ये देखिए। और ये हमारा ये पांचवा पौधा निकल आया इतनी रूट के साथ। जब इतनी रूट हो तो कोई मार नहीं सकता। तो क्या कहते हैं, जिसका कोई नहीं उसका खुदा है यारों, लेकिन जिसका कोई नहीं इसका जड़ है यारों। तो ये जो है इसमें देखिए इतनी रूट्स के साथ ये छोटा सा पौधा बहुत ही बढ़िया चलेगा ये। तो हमने कितने कर लिए, ये तीन चार पाँच पौधे हो गए। और ये नन्हा पौधा एक और आ गया हमारा, ये छठा पौधा। और ये जो है सबके फादर, सबके फादर यानी सबके पिता, परम पिता पौधा हो गया ये। ये अपने आप में सबसे बड़ा है। देखिए दो तीन चार पाँच छः और एक ये सात पौधे, यानी कि सात जन्म के सात पौधे हमने तैयार कर लिए इससे। अब बात करें इस पौधे की, तो अगर आप कहीं से परचेज़ करते हैं तो इस तरह का पौधा मेरे ख्याल से ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ से नीचे नहीं मिलता है आपको Areca Palm का। तो ये देखिए कि इसके हिसाब से हमने अगर सात पौधे निकाल लिए, तीन सौ के भी हैं, तो इक्कीस सौ का पौधा ये हमारा हमने फ्री में एक पौधे से ही तैयार कर लिया।
तो ऐसा बड़े आराम से आप कर सकते हैं। अब हम अगला प्रोसेस से बताएंगे कि इसको लगाना कैसे है। सिंपल सा मेथड है। ये देखिए, ये गमला लिया हमने और इसमें कम से कम 10 इंची का गमला आपको लेना चाहिए ताकि पौधा बढ़िया सर्वाइव करे। सुराख होना चाहिए, चाहे प्लास्टिक का लें, मिट्टी का लें, मिट्टी का ज़्यादा बढ़िया होता है। इस तरह की टिपड़ी लेकर के और इस होल पे हमने रख दिया। अब मिट्टी की बात आती है, मिट्टी कैसी होनी चाहिए इसकी। देखिए, मिट्टी के लिए मैं बता रहा हूँ, ये बड़ा यूनिक सा मामला है इसमें। इसमें सेक्यूलेंट टाइप या जो हमारा इंडोर मिक्स होता है उस तरह का होना चाहिए। इन पौधों में क्या है कि कैल्शियम की मात्रा चाहिए होती है अच्छी, और फंगस ना लगे उसके लिए हम नीम खली का इस्तेमाल करते हैं और लीफ कंपोस्ट हम इसमें देते हैं। तो ये तीन चीज़ों का मिश्रण जो है मिट्टी में मिलाते हैं। और कैसा रेशो होता है, छः भाग मिट्टी, दो भाग जो है लीफ कंपोस्ट, और इसमें जो भी मेज़रमेंट लेंगे उससे आधा, सपोज़ करिए कि एक कंटेनर, एक मग लिया है मिट्टी, मतलब छः मग है, तो उसमें आधा मग जो है ये आपका पड़ेगा और वन फोर्थ मग का जो है ये नीम खली पड़ेगी। लीफ कंपोस्ट दो भाग पड़ेगा, यानी दो मग पड़ेगा। उसकी मिट्टी हम मिला लेते हैं। लेकिन एक बात और बता दूं, जहाँ की मिट्टी सख्त है उसमें आप एक भाग या दो भाग राइस हस्क का मिलाना पड़ेगा। कोकोपीट में बिल्कुल नहीं बोलता हूँ क्योंकि कोकोपीट में फंगस आ जाती है, तो राइस हस्क मिला लेना है। अब मेरे पास क्या है कि मिट्टी बहुत हल्की है, तो हमने देखिए जो ये मिक्सचर बनाया है इसका सेक्यूलेंट या इंडोर प्लांट मिक्स, उसमें हमने जो है राइस हस्क नहीं डाला है। कल ही किसी से मुझे क्वेश्चन किया था कि आपने जो हमें दिया वो अलग है या अलग है, तो मैं आपको क्लियर बता दूं, हमारे गार्डन की जो गार्डन सॉइल है पिछले आठ दस सालों से जो जैविक यूज़ करते करते बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी हुई है, देख देंगे। तो ऐसे केस में वेल ड्रेन है तो हमें राइस हस्क या कोकोपीट मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके भी गार्डन में या आपके एरिया की मिट्टी ऑलरेडी रेतीली है तो उसके अंदर राइस हस्क मत मिलाइए, बाकी चीज़ें आप ज़रूर मिलाइए। तो देखिए ये हमने मिलाया हुआ है, जो हमारी इंडोर पॉटिंग मिक्स है, इसमें डालने के बाद हमने ये डाल दिया। अब डाल के क्या करना है, हमें ये देख लेना है रख के कि क्या जड़ फिट आ रही है या नहीं आ रही है। जैसे कि ये पौधा के ये ऊपर आ रहा है, जड़ देख रहे हैं आप, तो हम क्या करेंगे, इसको मिट्टी को थोड़ा कम कर लेंगे, मिट्टी को थोड़ा कम कर लेंगे और फिर से रख के देखेंगे। देखिए इसको रख के देखेंगे अब आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अब ऑलमोस्ट आ गया है ये। बहुत ज़्यादा पुरानी रूट्स हों इसमें तो आप क्या करेंगे कि इसको यहाँ से ट्रिम कर देंगे। जैसे पुरानी रूट है, कुछ ज़्यादा है ये, तो इसको ट्रिम कर सकते हैं आप। नीचे की पुरानी रूट्स को ट्रिम किया जा सकता है थोड़ा सा। तो ये हमने रूट ट्रिमिंग कर दी। अब रूट ट्रिमिंग है या कई बार ऐसा कट लगता है दोस्तों, यहाँ पे कट लग जाता है जब आप अलग करते हैं, अक्सर ऐसा हो जाता है। तो ये एलोवेरा देखिए, जहाँ भी कट लगे वहाँ पर इस तरह से ये एलोवेरा लगा देना है, ताकि जो इन्फेक्शन है, जो फंगस है, वो आपके इस पौधे को डैमेज ना करे। या जो रूट भी कट की है आपने जहाँ जहाँ से, ये देखिए रूट कट की है उनके ऊपर आप एलोवेरा का जेल लगा दें, तो उससे क्या होगा, जो फंगस की दिक्कत है आपके पौधे में वो नहीं आएगी और आपका पौधे का जो सर्वाइवल रेट है वो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। अब हमारा ये सिचुएशन आ गया। अब हमने ये खड़ा किया, सीधा खड़ा करेंगे और इसके चारों साइड से यही जो हमने पॉटिंग मिक्स है, इसके अलावा कोई खाद अभी नहीं डालेंगे क्योंकि नए सिरे से पौधा लगा रहे हैं आप, और जब नई जड़ें चलती हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में खाद हमें नहीं चाहिए होता है। अभी जो मौसम है उसमें आप शाम सुबह का कोई चक्कर नहीं है, मौसम अच्छा है। अगर ज़्यादा गर्मी हो तो इसको शाम के टाइम काम करें, चार बजे के बाद करें और चार से पाँच दिन इसको छाया में रखें। लेकिन अभी छाया में रखनी भी ऐसी नौबत नहीं है क्योंकि टेम्परेचर जो है बहुत ही अच्छा माइल्ड टेम्परेचर है। तो देखिए ये सीधा खड़ा हो गया और ऐसा लग रहा है कि अभी हमने नहीं लगाया, ये पहले का ही लगा हुआ है और अगले साल तक इसमें से मल्टीपल ब्रांचेज निकल आएंगे जिस तरह का हमने इसको सॉइल मिक्स दिया है। और ये फिर अगले दो से तीन साल में फिर हमें मल्टीप्लाई करने के लिए तैयार कर लेंगे हम इसको। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, कुछ भी नहीं, एक बार पानी अच्छे से डालेंगे। पानी अच्छे से डालने का मतलब ये देखिए हमने जो डेढ़ दो इंची जगह खाली रखी है बस उसी को हमने पानी से फिल किया। बस लगभग जो है डेढ़ लीटर तक पानी हमने डालना है। अब इतना पानी डालने के बाद आपने इसको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पे सुबह की दो तीन घंटे की धूप तो इसको मिले, बट दोपहर बाद की धूप ना डालें। दोपहर बाद की धूप डालने से क्या होगा कि ये हरास हो जाएगा, थोड़ा सा ज़्यादा गर्मी मिल जाएगी, जैसे धूप दिन की तेज़ हो जाती है तो ग्यारह बारह बजे तक की धूप में इसको रखें, ये बिल्कुल ही अंदर नहीं रखना है। और ये कोशिश रहे कि ये हिले ना बार बार, हिलेगा तो इसकी रूट जो है फर्मली सेट नहीं हो पाएगी। तो ऐसी कंडीशन के लिए अगर ज़्यादा दिक्कत आती है तो इसके साथ हवा चलती है तो कोई सपोर्ट लगा के बांध दें, कोई डंडी जो है उससे सपोर्ट कर दें, तो उससे क्या होगा कि हिलेगा नहीं और रूट इसकी फर्मली हमारी सेट हो जाएगी। पौधा जो है आप देखेंगे हफ्ते दस दिन के अंदर बिल्कुल सही हो जाएगा ये। और इसमें से जो नया फुटाव है वो पंद्रह बीस मार्च के बाद आना शुरू होगा, नए पत्ते निकलेंगे और आपका पौधा लहलहाता हुआ एक पौधे से सात पौधे तैयार हो गए हमारे। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया है तो ज़्यादा लोगों को शेयर करिए कि सभी इस महंगे पौधे को अपने घर में तैयार कर सकें और फ्री में तैयार कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं, हमारे वातावरण में हरियाली फैले और साथ ही साथ जैसे कि ऑक्सीजन गिविंग प्लांट है तो ये स्वस्थ रहेगा, जितना ज़्यादा रहेगा उतनी ऑक्सीजन की मात्रा आपके घर और आसपास फैलेगी, तो हम स्वस्थ रहेंगे जब ऑक्सीजन मिलेगी तो। धन्यवाद।